आपको आपका दोस्त असी मानन्द और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हमारी बगया दोस्तों हमारी बगया में आज मैं हूँ अपने जो घटेवल गार्डिन है उसके अंदरgesch कप्षाव और इस घटेवल घार्डिन में आपने बहुत सारे चीजे 53 तो लगाती हैं लेकिन उसमें जो है, बहुत ज़ादा फ्लूटींग नहीं होती है या एकदो ही आती है तो ऐसा क्यूं होता है, एकदो आती है, ऊर मेरे बग़ीचे में क्यूं इतने आती है क्या मैं सरच बोल रहाँ है या जूट बोल रहाँ है तो आज खुद ही आप जो इसके हर्विस्टिंग भी देखिए और जो हर्विस्टिंग है उसके साथ साथ मैं आपको टिप्स भी बताते हुए जाओंगा कि आखिर आपको वेजिटेबल गाइजन में क्या-क्या करना होता है। दोस्तो ये है बैगन का पौधा जो की हमारे चट पर लगा हुआ है एक थर्माकॉल की पेटी में और देखे कितने बड़े-बड़े बैगन इसमें आ रहे हैं और किवल यही बैगन नहीं बहुत सारे और बैगन के पौधे भी हैं और अलग-अलग तरह के बैगन उसमें लग कीड़े से भर गया था पत्ते बिलकुल जालीदार हो गय थे और उस समय की स्थिती को भी मैंने आपके सामने शेयर किया था और वही पौधा जब मैंने कुछ स्प्रे बगरा किया तो उसके बाद फिर से ये बहुत अच्छा हरा-भरा हो गया और बहुत अच्छी फ्रूट तो ज़्यादा जो कीड़े लगे हुए पत्ते थे तो उन पत्तों को मैंने कैचे के हल्प से हका दिया था और उसमें इस्प्रे कर दिया था दो-तीन दिन बाद-बाद मैं इस्प्रे करता रहा और उसके बाद धीरे-धीरे ये कीड़े साफ होते गए उस तो ये देखिए जो ग्रीन कलर का वैगन है जो कि इसी साल का ही पौदा है और मुश्किल से अभी दो महीने हुए होंगे इस पौदे को लगा हुए तो उसमें से भी कितने सारे वेजिटेबल्स निकल रही हैं और खाने में बहुत ही स्वादिश्ट है और कहीं भी कोई कीड़े इसमें भी इस कैची से काचरके निकल देता हूँ क्योंकि इसी में ही कीड़ो काच्क सबसे जयादा होता है और उसके बाद जो है मैं। इसमें इसमें इसके भी डेते हूं यहां पर देखिए जो स्वाद बीन हैं वो हो रही है तो फल्या देखिए कितनी मौटी-मौटी है इसमें और बह दोस्तों बड़ा होता है बिलकुल स्वाड तलवार की तरह होता है लेकिन अगर मैं इतना बड़ा इसको करूँ गा तो फिर यह हो जाएगा कि खाने में इतना स्वाद इतना अच्छा नहीं रहेगा और फलिया भी कम होंगी तो इससे अच्छा है कि इस समय इसको तोड़ा ज यह जो पौदे हैं बहुत पहले के नहीं है, धाई महीने या कोई तीन महीने मुश्किल से मुश्किल है, तो इतने दिनों में ही लगे हुए हैं, और इस तरह के बेलदार सब्जे अगर आप लगाते हैं, तो काफी लॉंग काइम तक चलता है, खासतोर से यह जो मैंने सेम पाला है, तो लगातार इस से हमें जो है फ्रूटिंग मिलती रहती है, या जो बैगन का पौदा है, वो भी लगाना बहुत आसान होता है, तो उसको आप लगा सकते हैं, कोशिश कीजिए कि छत पर ऐसे पौदे लगाए, जो कि ज़्यादा टाइम तक फ्रूटिंग देते रहें, क्योंकि हमारे पास जगा सीमित होती है, और उसी में हमें सबजया लेनी होती है, अगर हम मूली गाजर बगरा लगाते हैं, तो उसके लिए परियाप्त कंटेनर हमारे पास होने चाहिए, तब ही लगाना ठीक रहता है, क्योंकि ऐसे सबजया एक बार में ही खत्म हो जाती है दुस्तों सब भी आप लगाए तो सबजियों वाले पॉदों के लिए जो टब है बड़े टब का चुनाप करें और खास तोर से जो बेल वाली सबजिया होती है तो उसके लिए बड़े टब की बहुत जरूरत होती है तो यहां तो मैंने जो है थर्माकॉल की जो यह होती है लगबग देड़ बाई दो फिट के लगबग यह पेटी होती है और हाइट भी अच्छे खास से इसमें होती है एक फिट के लगबग लगबग हाइट भी इसमें होती है तो इसमें मैंने इनको लगा दिया था और कभी भी आप अगर इन पौदो को लगाए तो बह बेल वाले पौधे हैं वहीं लहने दे जुसतों अगर आप ज्यादा पौधे लगा देंगे तो इससे एनरजी बहुत ज्यादा चाहिए होती है पौधों को और उतनी एनरजी उस थोड़े से मिट्टी में से पौधे को मिल नहीं पाती जिस कारण से पौधों में फ्रूटिं नहां देना बहुत जरूरी है दोस्तों जो मिर्च है देखे मैं तोड़ना हूँ और यहां कई तरह के मिर्च है यह तो ग्रीन कलर के मिर्च है तो ग्रीन और ब्लैक दोनों तरीके के ही मिर्च जो है पौधे में आ रहे हैं मिर्ची में दोस्तों जो पत्ते सिकोड़ने की बिमारी है ये बहुत जल्दे आ जाती है और बरसात में ये कौमन भी होती है तो मिर्ची के पौधों में एक तो आप हमेशा इस्प्रेश शुरूबात से ही करते रहें अगर आपने नीम उयल का भी इस्प्रेश रेगुलर लगा तो इस तरह की बिमारिया नहीं आएंगी और अगर आपको लग रहा है कि बिमारिया आ रही है तो जो पत्ते अभी अभी सिकोड़ना शुरू कर रहे हैं तो उन पत्तों को आप कैची से कट कर दे और साथ ही साथ कोई ना कोई उसमें इस्प्रेश भी करें जब भी बिमारियों का अटेक हो तो इस्प्रेश को दो से ती इसके मिटी की, तो मिटी में कोशिश कीजिए कि अधिक साधिक कंपोस्ट हो, और अगर आपके मिटी और कंपोस्ट लगबंग बरावर होंगे, तो ज़्यादा बेटर है, और अगर बरावर नहीं भी हो पाता, तब भी आप उसमें 30 से 40% कंपोस्ट तो डाल ही दीजिए क्योंकि कम समय में फसल होती है जो भी सबजियों की होती है तो कम समय में अधिक एनरजी की उन्हें जरुरत होती है तो जो भी आपके अलागे की मिट्टी है तो उसके साथ 40% के लगबग आप जो भी कमपोस्ट है चाहे वो cow dung compost हो या वर्मी compost हो या पत्तों की खाद हो तो इस तरह के चीजों को आप मिला सकते हैं या kitchen waste compost भी मिला सकते हैं और 10% आप rate इसमें मिला दीजिए जिससे की जो मिट्टी है थोड़ी हलकी रहेगी तो उसमें पौदों की growth भी बहुत अच्छी होती है और जो पौदे मिट्टी में जो उकते मिट्टी में जो सब्जा उकती है जिससे मूली गाजर बगरा तो उसके लिए मिट्टी थोड़ी और घीली चाहिए होती है तो उसमें रेत की संक्या या रेत की जो मात्रा है वो गीली नहीं रहनी चाहिए जो भी पानी की अधिकता होती है वो साइट से या नीचे से निकल जाए इस बात का आपको ध्यान लखना है और मैंने जो बड़े-बड़े ये थर्माकॉल के बॉक्स लिए हैं तो मैंने उसमें तली से कोई छेद नहीं किया है मैंने उसके जिससे किनारे किनारे से से सेच किया है जिससे की तली में से पानी निकल करके छट में तैरेक्ट टशना हो और किनारे से जो पानी एक्स्ट्रा निकल जाता है तो फिर छट में जो खुली हवा खुली धूप में गिर करके वो जल्दी सूख जाता है दोस्तों अपने जो भी प्लांट्स है उसके नीचे घरपत्वार बिलकुल भी उम्मे ना दे और जितने भी सूखे पत्ते हैं या कटे पते पत्ते हैं उसको हमेशा आप साफ करते रहें तो आटोमेटिकली आपके जो प्लांट की एनरजी है वो नए पत्तों को नए फलो को प्रिड्यूस करने में ही जाएगी दोस्तों जब आपके प्लांट में फूल आ रहे हो या जब फल आना शुरू हो रहा हो तो ऐसे में उनको एनरजी की ज़्यादा ज़रुत परती है तो ऐसे में आप जो है लगातार उनको कोई ना कोई लिक्विट फर्टिलाइजर देते रहें तो इससे जो फ्रूटिंग है वो कंटिन्यूस बनी रहेगी लिक्विट फर्टिलाइजर में आप सरसो की खली का लिक्विट फर्टिलाइजर दे सकते हैं या जो सब्जियों के छिलके हैं तो उसका लिक्विट फर्टिलाइजर वो दे सकते हैं अपने गार्डन से जो भी पत्ते फूल कलिया सब निकलते हैं जो सुखे हुए रहते हैं सड़े गले रहते हैं तो उन चीजों को पानी के अंदर डाल करके और उस पानी को जो है आज ज सकते हैं तो ये बहुत अच्छा काम करेगा और हमेशा जो है बदल बदल के कोई ना कोई लिक्विट फर्टिलाइजर देते रहें केले के चलके का लिक्विट फर्टिलाइजर है तो वो भी बहुत ज़्यादा फाइदे बंद है तो इन सब का यूज आप करते रहेंगे त तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब कर लीजिएगा और साथी जो भी चैनल में बाते बताई गई हैं तो उनको भी अपने गार्डन में जरूर यूज़ कीजिएगा वीडियो को अब तक देखने के लिए आप सब का धन्यवाद